हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं आलू से ढोकला। सिर्फ दो आलू से हम ढोकला बनाएंगे और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। एकदम सिंपल तरीका है। वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये सब करना बिल्कुल फ्री है, तो आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इसके छिलके निकाल लिए हैं और इसे मैंने छील के पानी में डाल के रखा है ताकि ये काला ना हो, क्योंकि आलू के जब हम छिलका निकाल देते हैं तो वो काले पड़ जाते हैं। तो यहाँ पर आप आलू को छीलने के बाद पानी में ही डालें और काटने के बाद भी पानी में ही रखें, नहीं तो हमारा ढोकले का कलर है ना काला हो जाएगा। आलू बहुत जल्दी काला हो जाता है, तो इसलिए आप इसे पानी में डालकर ही रखें। और इसे काटने के बाद अच्छी तरीके से तीन से चार बार पानी से हम धो लेंगे ताकि जो इसका स्टार्च है वो निकल जाए। उसके बाद हम इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे दो आलू को मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च। अब इसमें डालेंगे हम एक कप सूजी, आप कोई से भी सूजी ले सकते हैं। और इसी कप से हम डालेंगे आधा कप दही। और यहाँ पे मैं आधा कप दही और आधा कप पानी दोनों मिला के ले रही हूँ। तो एक कप सूजी में आधा कप पानी और आधा कप दही। अब इसे हम पीस लेंगे, एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए इसमें आलू डाले हैं ना हमने, छोटे छोटे पीसेस में कट करके डाले हैं, जिसे ये आसानी से पीस जाएगा। अगर फिर भी इसमें कुछ रह जाते हैं तो आप क्या करें, इसे एक बार छान ज़रूर ले, इसे हमारा ढोकला जो है ना स्मूथ बनेगा, अच्छा बनेगा। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए ढोकले के लिए परफेक्ट बैटर है, लेकिन अब इसमें पानी कुछ नहीं ऐड करना है। इसे बस थोड़ा सा हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे ताकि सूजी जो है थोड़ा सा फूल जाए। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी या फिर ऐसा लगेगा, ज़रूरत लगेगा तो पानी इसमें ऐड करेंगे, नहीं तो आप पानी इसमें बिल्कुल भी ना ऐड करें। और देखिए इसमें एक दो आलू के जो टुकड़े हैं वो रह गए थे तो मैं उसे निकाल देती हूँ। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप इसे एक बार छान। तो चलिए इसे हम ढक के रख देते हैं पाँच से दस मिनट के लिए ताकि थोड़ी सी सूजी जो है फूल जाए। तो इसे ढक्कन बंद कर देते हैं। और आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। तो देखिए सूजी का बैटर जो हमने बनाया था वो काफ़ी ठीक हो गया है। पहले कितना पतला था और देखिए अभी कितना गाढ़ा हो गया है। तो अभी हम इसमें क्या करेंगे, दो तीन चीज़ें और ऐड करेंगे जिससे ढोकले का टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ के आएगा। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, सबसे पहले इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। अब इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे, इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच तेल। सिर्फ एक चम्मच ही तेल डालना है, मैंने ज़्यादा नहीं डाला है। और इसे डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक और चीज़, पीसी हुई चीनी, जिससे ढोकले का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। हम जब बाज़ार से ढोकला लाते हैं पैकेट वाला जो मिक्स आते हैं उसमें चीनी के दाने रहते हैं।
अगर आपको नहीं पसंद कि ढोकले में आप चीनी डालें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। और इसे डालने के बाद हमें एक से दो मिनट तक इसे अच्छी तरीके से फेंट लेना है ताकि जो ढोकला है हमारा स्पॉन्जी सॉफ्ट बने, फ्लफी बने। अब इसमें हम डाल देंगे एक पैकेट इनो, एक पाउच पूरा डाल देंगे और डालने के बाद अच्छी तरीके से हमें फेंट लेना है। और ये काम आपको जब ढोकला बनाना हो तभी आप इसमें इनो ऐड करें। इनो डालने के बाद अच्छी तरीके से फेंट लें, नहीं तो क्या होगा कहीं कहीं इनो ज़्यादा रह जाएगा ना तो फिर वो कलर जैसे पीला हो जाएगा या फिर जब आप खाएंगे मुंह में तो कड़वा सा टेस्ट आएगा। तो इनो डालने के बाद अच्छी तरीके से फेंट लें। तो कुछ इस तरीके से हमारा बैटर तैयार हो गया है। अब ढोकला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक प्लेट लिया है। आप प्लेट, थाली या केक का मोल्ड कुछ भी ले सकते हैं। उसमें तेल लगा के चिकना कर लीजिए और जो हमने बैटर बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। एक बार इसे फेंट के तभी डालें। और ये देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा ऊपर से लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, इससे बहुत अच्छा लुक आएगा। अब हम इसे स्टीम करने के लिए रखेंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए कढ़ाई में पानी डाल दिया है और इस तरीके से स्टीम होने के लिए रख देंगे। अब इसे हम ढक देंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए हाई फ्लेम पर। तो पंद्रह से सोलह मिनट में हमारा ढोकला बन के तैयार हो जाएगा। ढोकला बनाने के लिए इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पंद्रह से सोलह मिनट में हाई फ्लेम पर आप ढोकला बना के तैयार कर सकते हैं, चाहे वो सूजी का हो या बेसन का हो। तो इस तरीके से हम नाइफ़ या फिर कोई भी टूथपिक डाल के चेक कर लेंगे। ढोकला एकदम अच्छी तरीके से पक गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक हम तड़का बना के तैयार कर लेते हैं। तो तड़का पैन लेंगे और उसमें डालेंगे तेल। इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे सरसों के दाने। आप चाहें तो इसमें थोड़े से तिल डाल सकते हैं, कड़ी पत्ता डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर सरसों के दाने और हरी मिर्ची से तड़का लगा रही हूँ। ढोकले का तड़का बहुत तरीके से तैयार किया जाता है, जैसा आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पे सिर्फ सरसों और हरी मिर्ची और थोड़ा सा पानी डाल के तड़का तैयार कर लिया है। आप चाहें तो सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं, कड़ी पत्ता डालिए, हरा धनिया डालिए और इसे एक उबाल आने के बाद गैस बंद कर देंगे। और ढोकला भी हमारा अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है तो इसे हम कट कर लेंगे। जैसा आपको पीस पसंद हो उस तरीके से आप कट कर लीजिए। और उसके बाद हम इसके ऊपर डाल देंगे जो हमने तड़का तैयार किया था ना, वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। तो इस तरीके से तड़का लगा दिया है, ढोकला हमारा तैयार हो गया। देखिए हमने जो इसके ऊपर जो पानी डाला है ढोकले का, इसकी वजह से क्या होगा, ढोकला हमारा स्पॉन्जी रहेगा। जैसे हम रख देंगे ना इसको, ढोकला बना के रखने के बाद भी आपका ढोकला स्पॉन्जी रहेगा, इसलिए हम इसमें पानी डालते हैं। कोई भी ढोकला आप बनाइए उसमें थोड़ा सा ऊपर से पानी, तड़के में पानी ज़रूर डालिए ताकि अब ढोकला बाद में खाएं तो वो गले में अटके नहीं, सूखा ना रहे। तो इसलिए उसमें थोड़ा सा पानी का तड़का लगाना ज़रूरी है। आप चाहें तो पाउडर चीनी भी डाल सकते हैं, उसमें नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए ये आलू का ढोकला बन के तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी सॉफ्ट बना है। एक बार इस तरीके से बनाइएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.